IPL का सत्रहवां मैच गुजरात बनाम पंजाब के बीच में Narendra Modi Stadium में खेला जाएगा, जहां पर गुजरात जो है वो एक तरफ जीत कर आ रही है, वहीं पंजाब को हार का सामना करना पड़ा। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों की वीक लिंक्स के बारे में, क्या है स्ट्रेंथ, इसके अलावा बात करेंगे तीन ऐसे क्या काम करने पड़ेंगे यहां पर पंजाब की टीम को जो कि ये मैच जीत जाए। इसके अलावा एक्स फैक्टर कौन होगा और पांच का पंच कौन होगा, हेड टू हेड के बारे में बात करेंगे, playing 11 क्या होगी दोनों टीमों की। तो अखिल, सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या है दोनों ही टीमों की वीकनेस और क्या है स्ट्रेंथ।
बिल्कुल, सबसे पहले वीकनेस की अगर बात करें, क्योंकि मुकाबला गुजरात बनाम पंजाब होने वाला है, तो गुजरात में तो खैर क्योंकि अपने होम ग्राउंड में खेल रहे हैं तो टीम बड़ी स्थिर नजर आ रही है, लेकिन पंजाब में ना अगर आप देखेंगे कमियां ही कमियां हैं।
बिल्कुल।
टीम ने तीन मैच खेले हैं, दो मैच गंवाए हैं, एक मैच जीता है। शुरुआत अच्छी हुई थी, पहला ही मैच टीम ने जीता, लेकिन उसके बाद टीम लगातार दो मुकाबले हार चुकी है। अब यहाँ पे उम्मीद है आरसीबी ने उसको हरा दिया, एलएसजी ने हरा दिया, अब उम्मीद है Punjab Kings को अगर वापसी करनी है तो गुजरात को हराना पड़ेगा। अगर वीकलीज की बात करें अंकिता, तो उनकी बॉलिंग काफ़ी कमज़ोर है।
बिल्कुल।
बल्लेबाजी में बड़े बड़े नाम है, shikhar dhawan है, Jitesh Sharma, Prabhsimran Singh, Liam Livingstone, Jonny Bairstow. Bairstow की फॉर्म तो पता नहीं कब से खराब चल रही है, पूरी इंग्लैंड सीरीज बीत गई है, इंडिया इंग्लैंड सीरीज में कुछ नहीं किया, अब IPL आ गया, यहाँ पे कुछ नहीं कर रहे हैं। जितेश शर्मा की फॉर्म एकदम खराब हो चुकी है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की कंटेंशन में उनको माना जा रहा है, लेकिन फॉर्म इतनी खराब है कि अब उन्होंने अपने आ, कैसे उनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का टिकट मिलेगा। shikhar dhawan ने लास्ट दो मैचेस में रन बनाए, लेकिन बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं किया। पिछले मैच में सत्तर किए थे, लेकिन उनको चाहिए था कि जब आप टारगेट का पीछा कर रहे हैं मैच फिनिश करके मैदान से बाहर लौटे। और गेंदबाजी टीम की बहुत ही पुअर है।
बिल्कुल, तो देखिए अखिल ने बताया पंजाब के बारे में, वहीं गुजरात की बात की जाए तो गुजरात जो है वो दो मैच जीत कर आ रही है, लेकिन जब बात आती है ना कि shubman gill के फॉर्म को लेकर, तो shubman gill का बल्ला जो है वो Narendra Modi Stadium में भी नहीं बोल रहा है। पिछले में सीजन में हमने देखा अखिल, जहां पर हाईएस्ट रन गेटर थे shubman gill, यहां पर उम्मीद है कि शायद वो अच्छी नॉक खेले। हमने देखा था कि क्योंकि वर्ल्ड कप के लिए लिहाज से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि shubman gill जो है वो अच्छी फॉर्म में नजर आए। इसके अलावा डेविड मिलर की वो नॉक नजर आती है, दो मैचेस में उनका बल्ला नहीं चला, चला था अखिल, लेकिन वो मैच यादगार इसलिए भी हो जाता है क्योंकि डेविड मिलर वहां पर किलर की तरह हम कहते हैं ना वो पारी नजर आई थी। तो यहां पर बात की जाएगी shubman gill की बल्लेबाजी को लेकर, थोड़ी सी मिडिल ऑर्डर कमजोर नजर आया अखिल गुजरात की टीम का, बॉलिंग भी एक हद तक थोड़ी सी कमजोर नजर आई। आपको क्या लगता है कि क्या इस मैच में बॉलिंग थोड़ी सी और ज्यादा मजबूत करनी पड़ेगी?
बॉलिंग में ना ये टीम केवल एक ही खिलाड़ी पर डिपेंडेंट है, वो है मोहित शर्मा, क्योंकि तीन मैचों में छह विकेट लिए हैं और जैसा जिन्होंने IPL 2023 में जहां पे छोड़ा था, मोहित ने वहीं से शुरू भी किया इस सीजन को, अच्छी लय में बॉलिंग कर रहे हैं। उमेश यादव थोड़ा एक्सपेंसिव साबित हुए, राशिद खान का भी वो जलवा देखने को नहीं मिला अंकिता। फिलहाल अगर जीटी की संभावित playing 11 की बात करें, रिद्धिमान साहा विकेट कीपर, shubman gill कप्तान, अजमतुल्ला उमरजई, डेविड मिलर, साई सुदर्शन, राहुल तेवतिया, राशिद खान, उमेश यादव, नूर अहमद, मोहित शर्मा और दर्शन नालकंडे, ये संभावित playing 11 जीटी की हो सकती है। रिद्धिमान साहा अपना काम बखूबी निभा रहे हैं, टीम को एक सॉलिड स्टार्ट देते हैं। उनको पता है कि उनका काम पावर प्ले तक है, शुरुआत के तीन चार ओवर में वो जिस तरीके की पारी खेलते हैं बाकी खिलाड़ियों के ऊपर से प्रेशर हट जाता है। shubman gill को स्टार्ट मिला, दो तीन पारियां उनकी थर्टीज़ के स्कोर की भी आई, लेकिन बड़ी पारी नहीं खेल पाए। साई सुदर्शन ने इंप्रेस किया है, लेकिन वो भी बड़ी पारी नहीं खेल पा रहे हैं, यानी कि इस टीम में भी कमियां नजर आ रही हैं। हम कह रहे हैं कि शमी और हार्दिक पांड्या की कमी इस टीम में साफ तौर पर खल रही है।
बिल्कुल, दो खिलाड़ियों की कमी खल रही है, उस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ पर गुजरात की टीम को आ, कुछ तो चेंजेस करने पड़ेंगे, क्योंकि पंजाब की टीम है वो भी दमखम दिखाती नजर आई है। और जैसा हमने मैच में देखा है, पिछले मैच में देखा अखिल, जहां पर आरसीबी की टीम अपने ही होम ग्राउंड पर हार कर आ रही है, तो ये चैलेंज होगा यहां पर होम ग्राउंड टीम को, चाहे वो आ, कोई भी टीम हो। यहां पर गुजरात की बात हो रही है तो गुजरात की टीम के लिए ये एडवांटेज है कि चलिए होम ग्राउंड है, वहां पर किस तरीके से पिच जो है वो थोड़ी सी साथ देती नजर आएगी। लेकिन टॉस फैक्टर भी अब तो मैटर नहीं करता अखिल, क्योंकि आरसीबी के मैच में आपने देखा होगा वहां पर भी टॉस फैक्टर ये था कि चलिए बॉलिंग चुनी थी और ये लग रहा था कि मैच जो है वो आसानी से जीत जाएगी आरसीबी की टीम, लेकिन वहां पर भी वो फैक्टर नजर नहीं आया। तो कहीं ना कहीं अगर बात करनी पड़ेगी यहाँ पर गुजरात की, तो गुजरात की टीम जो है वो ऑन पेपर बड़ी अच्छी नजर आती है, लेकिन जैसे अखिल ने कहा कि बाकी के बैट्समैन का बल्ला नहीं बोल रहा है। राहुल तेवतिया, जिनको हमने देखा है कि लंबे लंबे छक्के लगाने के लिए जाने जाते हैं, वो फॉर्म नजर नहीं आ रही तेवतिया की। इसके अलावा उमर जई भी अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रहा है, साई सुदर्शन का बल्ला नहीं बोल रहा है, डेविड मिलर की वो एक पारी बहुत अच्छी नजर आती है, लेकिन वही क्या कंसिस्टेंसी उनकी बल्लेबाजी में नजर आएगी, ये देखने वाली बात होगी। इसके अलावा अब नजर डालेंगे दोनों ही टीमों के संभावित playing 11 के बारे में। सबसे पहले नजर डालेंगे यहाँ पर पंजाब की टीम की playing 11 के बारे में संभावित, जो कि काफी अच्छी हद तक नजर आ रही है। shikhar dhawan shikhar dhawan जो है वो कैप्टन होंगे, Jonny Bairstow, Liam Livingstone, Sam Curran, Jitesh Sharma wicket keeper होंगे, शशांक सिंह, हरप्रीत बरार जो कि इंप्रेस करते नजर आए, हर्षल पटेल होंगे, कगिसो रबाडा, राहुल चाहर और अर्शदीप सिंह। अब कगिसो रबाडा अच्छी गेंदबाजी करते हैं अखिल, लेकिन बॉलर्स बड़े शानदार इनकी टीम में, लेकिन अगर बैटिंग पर नजर डालें थोड़ी सी तो जॉनी बेयरस्टो की फॉर्म कब वापस आएगी, ये सवाल जो है वो शायद पूरी इंडिया चिल्ला चिल्ला के मांग रही है। इसके अलावा जीटी के संभावित playing 11 की बात की जाए तो रिद्धिमान साहा है, shubman gill कैप्टन होंगे, उमर जई है, डेविड मिलर, साई सुदर्शन, राहुल तेवतिया, राशिद खान, उमेश यादव, नूर अहमद, मोहित शर्मा और दर्शन नालकंडे। तो जैसे अखिल ने कहा कि मोहित शर्मा पर सबकी निगाहें टिकी हुई होती हैं और हर बार इंप्रेस करते हैं वो, लेकिन बल्लेबाजी पर कब ध्यान जाएगा यहाँ पर, क्योंकि shubman gill जो है वो खुलकर शॉट नहीं लगा रहे अखिल, कब शायद ये टीम जो है चलिए अच्छी फॉर्म में नजर आई टचवुड, लेकिन आ, कभी ना कभी तो वो बुरा दौर आएगा आपकी टीम का और पोल खुलेगी आपकी।
कप्तानी अच्छी की shubman gill ने, इसमें कोई दो राय नहीं है, कप्तानी से प्रभावित किया है तीनों मैचों में, लेकिन एज अ ओपनर आपको रन भी बनाने पड़ते हैं, क्योंकि इंग्लैंड सीरीज में आपकी आलोचना हुई, आपने अच्छा कमबैक किया, आप सेटिंग सेकंड इनिंग में स्कोरर थे, आपने शतक भी लगाए बल्ले से, दो या तीन शतक देखने को मिले, लेकिन इस आईपीएल में जब आप अपने एक मैदान पर खेल रहे हैं और shubman gill के साथ एक मतलब छवि बन चुकी है कि वो Narendra Modi Stadium में तो चलेंगे ही, लेकिन अभी वो Narendra Modi Stadium में भी वो टच shubman gill का देखने को नहीं मिला।
हम्म हम्म बिल्कुल।
खैर अभी तीन ही मैच हुए हैं, तीन मैचों के आधार पर किसी को जज नहीं करना चाहिए, लेकिन shubman gill एक बड़ा प्लेयर है, धीरे धीरे फॉर्म में आएंगे। कप्तानी का प्रेशर कहीं ना कहीं रहता है, जबकि टीम के साथ इतना बड़ा नाम जुड़ा हो, 2022 में चैंपियन, 2023 में टीम रनर अप रही, शायद उस चीज़ का दबाव shubman gill की कप्तानी पर होगा। उम्मीद है कि आने वाले समय में उनका बल्ला बोलेगा और वो बड़ी पारी खेलेंगे। लेकिन इस टीम का मिडिल ऑर्डर थोड़ा वीक नजर आ रहा है अंकिता, क्योंकि बड़े नाम है इस टीम के पास, इसमें कोई डाउट नहीं है।
बिल्कुल।
डेविड मिलर है, राहुल तेवतिया है, लेकिन मिलर को और राहुल तेवतिया को उस तरीके से बैटिंग अभी तक मिली नहीं है। बहुत कम गेंदें उनको खेलने को मिलती हैं, तब तक ओवर खत्म हो जाते हैं। साई सुदर्शन इंपैक्ट छोड़ रहे हैं लगातार अपना, लेकिन इन खिलाड़ियों को भी अब थोड़ा जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी।
बिल्कुल, तो अखिल ने कहा कि सभी खिलाड़ियों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और अब चलिए बात करते हैं कि पंजाब की टीम को तीन ऐसे क्या काम करने पड़ेंगे अखिल कि वो मैच में दोबारा कमबैक कर सके। हमने देखा है कि दो मैच जीत कर आ रही है गुजरात की टीम और कहीं ना कहीं प्रेशर होगा यहाँ पर पंजाब की टीम को, तो ऐसे तीन क्या काम करने होंगे पंजाब की टीम को जो कि उन्हीं के गढ़ में हरा कर आए।
काम तीन नहीं, पंजाब को अगर IPL जीतना है ना तो कई सारे काम करने पड़ेंगे यार, क्योंकि उनकी बैटिंग बहुत खराब चल रही है।
बिल्कुल।
बैटिंग में shikhar dhawan ने हालांकि रन बनाए हैं, लियाम लिविंगस्टन ने रन बनाए हैं, लेकिन दूसरा ओपनर कौन है? दूसरा ओपनर जॉनी बेयरस्टो लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। टीम को अब उनके बारे में सोचना पड़ेगा। सिकंदर रजा जैसा प्लेयर बाहर बैठा हुआ है, आप उसको लेकर आइए playing 11 में, वो रन भी बना के देगा, आपको विकेट्स भी चटका के देगा और कमाल के फील्डिंग भी करते हैं। उसके अलावा इनकी जो बॉलिंग है, राहुल चाहर, इनके पास एक अच्छा स्पिनर नहीं है अंकिता। राहुल चाहर ने तीन मैचों में तीन विकेट लिए हैं। तीन मैचों में तीन विकेट लेना मतलब साधारण सी गेंदबाजी, पर मैच एक विकेट की औसत है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आपके पास एक्सपीरियंस है, आप इंडिया खेल चुके हैं, आप इंडिया के लिए वर्ल्ड कप खेल चुके हैं, आपकी गिनती दुनिया के अच्छे स्पिनर्स में की जाती है, आपको अच्छा करना पड़ेगा। उसके अलावा जो इनके पेस अटैक है, अर्शदीप सिंह, पता नहीं इनका उन्नीसवें बीसवें ओवर का वो भूत इनके ऊपर चढ़ चुका है, पिटाई इनकी होती है। हर्षल पटेल भी उसी रंग में नजर आ रहे हैं, उन्नीसवें बीसवें ओवर में उनकी भी खूब पिटाई हो रही है। कगिसो रबाडा छः विकेट ले चुके हैं, लेकिन काफ़ी इकॉनमिकल साबित हुए। ऐसे में पंजाब को अगर वापसी करनी है, जीत की पटरी पर आना है, तो shikhar dhawan को एक अच्छा बल्लेबाज अपनी टीम में लाना पड़ेगा जो कि अच्छी ओपनिंग दे उनको। मिडिल ऑर्डर में एक कंसिस्टेंट प्लेयर लाना पड़ेगा, स्पिनर अच्छा लाना पड़ेगा और पेस अटैक को थोड़ा और मजबूत करना पड़ेगा।
बिल्कुल, तो देखिए यहाँ पर अब बात हो चुकी है संभावित playing 11 की। अब नजर डालेंगे दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर कि क्या कुछ यहाँ पर रिकॉर्ड्स जो है वो दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुल मैच हुए तीन, गुजरात ने दो मैच जीता है, पंजाब की टीम ने एक मैच में जीत हासिल की है। तो देखिए पलड़ा जो है वो गुजरात का भारी नजर आ रहा है वैसे भी, क्योंकि दो मैच जीत कर आ रही है पंजाब की टीम जो है वो पिछला मुकाबला हार कर आ रही है, तो कहीं ना कहीं प्रेशर जो है वो यहाँ पर पंजाब की टीम को होगा। जैसे अखिल ने कहा कि बल्लेबाजी भी खराब नजर आ रही है, गेंदबाजी में आपके पास अच्छे अच्छे नाम है लेकिन कुछ खास कमाल करके नहीं दिखा पा रहे हैं। हरप्रीत बराड़ के अलावा कोई ऐसा बॉलर नजर नहीं आता अखिल जो कि थोड़ी सी फॉर्म में नजर आए। पिछले मैच में हमने देखा था कि तेरह रन देकर दो विकेट हासिल किए थे, लेकिन उसके अलावा कगिसो रबाडा जो कि अच्छी फॉर्म में हमने देखा है उन्हें और हर बार वो विकेट चटकाते, लेकिन शायद पंजाब के लिए किफायती नजर नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा बल्लेबाजी में भी जॉनी बेयरस्टो का फॉर्म नजर नहीं आ रहा है।